दोस्तों, आज मैं आपको पल्सर बाइक के speedometer में बैटरी की वायर को कनेक्ट करना सिखाऊंगा। काफ़ी लोग इसमें बैटरी की वायर के कनेक्शन को लेकर थोड़ा सा कंफ्यूज रहते हैं। अगर गलत कनेक्शन हो जाए तो यहाँ पर speedometer ख़राब हो सकता है। यहाँ पर दो कनेक्टर दिए गए हैं। सबसे पहले ये मेन कनेक्टर है, देखिए ध्यान से देखिए और आपको यहाँ पर कोई भी गलती नहीं करनी है। अगर आप मैकेनिक हैं तो यहाँ पर इसकी ज़रूरत आपको पड़ सकती है, क्योंकि यहाँ पर बैटरी की वायर को कनेक्ट करके आप इस मीटर की रिपेयरिंग वगैरह कर सकते हैं। अब देखिए इस कनेक्टर की पोजीशन को इस तरीके से रखनी है और यहाँ पर सबसे लास्ट वाला, ऊपर वाली लाइन पे सबसे लास्ट वाला देखिए ये वाला जो होल है और जिसकी वायर है ब्राउन रंग की, डार्क ब्राउन। देखिए दो तीन ब्राउन इसमें है, लेकिन जो डार्क ब्राउन है उसकी जो वायर है उसमें हम एक वायर को कनेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर तीन वायर मैंने इस तरीके से ली है और वहाँ पर एक पिन भी लगाई है ताकि आपको पूरा मीटर ऑन करके मैं दिखाऊं। देखिए तीन वायर इस तरीके से बना ली है, वाइट, ब्राउन एंड ब्लैक। अब मैं ब्राउन वायर को लूँगा और उसी होल पर मैं डालूंगा जिसमें जस्ट पीछे से ब्राउन वायर लगी हुई है। ये देखिएगा, ये ब्राउन वायर लगी हुई है, उसमें डाल दिया है। लास्ट वाला होल है, ठीक है, ऊपर वाली लाइन का लास्ट वाला होल है। अब हम वाइट वाले वायर को लेंगे और उसी में दूसरे नंबर पे देखिए, इसको मैंने उल्टा कर लिया, दूसरे पे देखिए वाइट कलर की वायर लगी हुई है, क्लियर वाइट, कोई भी उसमें निशान वगैरह नहीं है, सिर्फ क्लियर वाइट है। इसमें दो वाइट है, एक येलो है, येलो वाली को छोड़ दीजिए, क्लियर वाइट को, यानी कि यहाँ से दूसरे नंबर के आप होल पे देखिएगा क्लियर वाइट है, उसमें कोई भी निशान नहीं होगा। वैसे ही ब्राउन वाली भी है, ब्राउन और वाइट बिल्कुल क्लियर वायर है, उनमें कोई भी निशान नहीं है। अब आती है तीसरे वायर की बारी। तीसरा वाला यहाँ पर एक और है जो ब्लैक कलर का है। जस्ट इस कनेक्टर के पीछे मैं आपको उस वायर की पहले कोडिंग दिखा देना चाहूँगा। देखिए पीछे देखिएगा, चौथे नंबर की जो वायर है, यहाँ से गिनिएगा, चौथे नंबर की पिन पे जो वायर है, देखिए ब्लैक के साथ पीले वाला पट्टी इसमें लगा हुआ है, यानी कि सामने कनेक्टर से चौथे नंबर का होल यहाँ पर है। देखिए चौथे नंबर का होल है, इसमें हमारा ये ब्लैक वायर पड़नी है। ब्लैक हमारी नेगेटिव की रहेगी और ब्राउन और जो वाइट है ये पॉजिटिव पे कनेक्ट होंगी। अब ध्यान से देखिए, ये देखिएगा वाइट दूसरे नंबर पे, ब्राउन सबसे लास्ट पे और ब्लैक नीचे वाली लाइन के चौथे नंबर के होल पे पड़ जानी है। देखिए इस तरीके से, देखिए वाइट और ब्राउन जो है वो आपकी पॉजिटिव से कनेक्ट होंगी और ब्लैक वाली बैटरी के नेगेटिव से कनेक्ट होंगी। देखिए जो ब्राउन और वाइट है दोनों को आपस में मैंने इस तरीके से कनेक्ट किया है, क्योंकि यहाँ पर इसमें स्टैंड बाय वाला ऑप्शन रहता है, तो जब तक आपका ये दो वायर एक साथ कनेक्ट नहीं होंगी, यानी कि ब्राउन एंड वाइट, तब तक आपका मीटर चालू नहीं होगा। तो दो वायर हमने एक साथ जोड़ी है और ब्लैक को अपने अलग से रखना है। देखिए मीटर सामने रख लिया है और ध्यान से देखिएगा, ये देखिएगा मीटर को कुछ इस तरीके से सामने आपको दिखा दूं। अब देखिए ब्राउन एंड वाइट वायर एक साथ जुड़ी हुई है इसको हमने पॉजिटिव को लगाना है, देखिएगा ये लग चुकी है, और ब्लैक वाली को हमने नेगेटिव पे लगाना है। तो देखिए मीटर हमारा चालू हो जाएगा। जो मैकेनिक भाई लोग हैं उनको क्या रहती है ना, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम इसमें रहती है। जो शुरुआती में इसको रिपेयर करने का थोड़ा सा ट्राई करते हैं उनको सबसे ज़्यादा wiring पे प्रॉब्लम आती है। अब जो बाइक वगैरह का प्रोफेशनल काम करते हैं उन्हें तो wiring की पूरी नॉलेज रहती है, लेकिन मैकेनिक लोगों को इसकी नॉलेज थोड़ा सा कम रहती है, क्योंकि मैकेनिक लोगों का काम सिर्फ इसको रिपेयर करना होता है। तो यहाँ पर आपको मैंने बैटरी के वायर की कोडिंग बता दी है, ठीक है। आप ध्यान से इस वीडियो को देख के आप आसानी से wiring कर लीजिए और यहाँ पर मीटर को इस तरीके से आप रिपेयर कर सकते हैं। बाकी डिटेल्स के लिए आप कमेंट कीजिए और भी wiring का वीडियो बना दूंगा। Thank you so much. इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा।